APRILISTHECRUELESTMONTH, breeding lilacs out of dead land, mixing memory and desires, stirring dull roots with the spring rain. ये लाइंस T.S. Eliot की एक पोएम thewasteland से लिए गए हैं। ये ओपनिंग लाइंस हैं thewasteland पोएम की। T.S. Eliot इसमें बात करते हैं कि जो अप्रैल है ये cruellest month of the year है। क्यों? क्योंकि इस मंथ में जो लाइलैक्स है, एक किस्म के फूल हैं, वो डेड लैंड से, यानी कि एक विंटर के बाद एक मरी हुई ज़मीन से नए नए फूल खिलते हैं, लाइलैक्स ब्रीड होते हैं, बनते हैं, जो क्या करते हैं, मिक्स करते हैं मेमोरी को और डिज़ायर को, यानी कि एक पास्ट जो गुजर गया उस मेमोरी को मिक्स किससे करते हैं, एक डिज़ायर जो आने वाली है, यानी कि नए फूल खिलेंगे, एक नई लाइफ आएगी, एक डिज़ायर है, और जो पुराने हमसे बिछड़ गए हैं, जो पुराना वक्त निकल गया, उससे कनेक्ट करता है। और ये क्या करता है, स्टर करता है, यानी कि हिलाता है और मिलाता है। क्या करता है, डल रूट्स को विद स्प्रिंग रेन से, ठीक है, यानी कि जब स्प्रिंग की रेन होती है, बारिश पड़ती है, तो ये क्या करता है, जो रूट्स होते हैं, मरे हुए जो दरख्तों के रूट्स होते हैं, उनसे इन रूट्स को मिलाता है, तो उनके अंदर एक जान आ जाती है। नाउ द क्वेश्चन इज़, क्यों कह रहा है कि T.S. Eliot की अप्रैल एक क्रूएलेस्ट मंथ है? तो इसका जवाब है, वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो तबाही दुनिया में हुई, पूरे यूरोप में हुई, और एक फ्लू आया, स्पेनिश फ्लू, इन सब से क्या हुआ कि इस जंग में हज़ारों लाखों लोग मर गए, बेघर हो गए, सारी ज़मीनें तबाह हो गई। तो ये जो पूरी की पूरी लैंड है ना, ये एक Waste Land बन गई। Waste Land यहाँ की जहाँ पर कुछ भी नहीं उगेगा, जहाँ पर खंडर है और तबाही तबाही है। अब इन लाइंस में T.S. Eliot बात करते हैं कि जो अप्रैल है, इस मंथ में अब जो फूल खिल रहे हैं, ये मिक्स कर रहे हैं मेमोरी को विद डिज़ायर्स के साथ, यानी कि हमारी मेमोरी जो अपने बिछड़े, जो छूट गए हमसे, जो मर गए इस जंग में, हमसे जुदा हो गए, उनकी यादें दिला रही है न्यू लाइफ जो ज़मीन के अंदर आ रही है, किस सूरत में जो फूल उगते हैं, एक न्यू लाइफ है। तो ये न्यू लाइफ क्या है कि ये हमारी मेमोरी के साथ हमारे अपनों को जोड़ रही है, तो हमें दुख पहुंचता है। लेकिन जो डिज़ायर्स है आने वाली, यानी कि जो जनरेशन है आने वाली या ये उम्मीदें हैं इस मंथ में इंसान को आती हैं, उनके साथ इस मेमोरी को जोड़कर इंसान को बहुत दुख पहुंचता है। इसलिए इस मंथ को यहाँ पर वो कह रहे हैं कि इट्स ए क्रूएलेस्ट मंथ, ठीक है, इस आ, साल का क्रूएलेस्ट मंथ कहा जाता है उस वक्त, specially at the background of the world war first, ये चीज़ माइंड में रख कर T.S. Eliot ने लिखी थी।